Can, इसका अर्थ है सकता है। Can का यूज़ हमेशा एबिलिटीज़ के लिए किया जाता है। मतलब आप वर्तमान में इन प्रेजेंट टाइम में आप किसी भी काम को करने में सक्षम या फिर योग्य हैं, तब हम can का यूज़ करेंगे। जैसे रिया can swim, रिया तैर सकती हैं। Rahul can go to school, Rahul school जा सकता है। I can do this by myself, मैं ये अपने से या फिर खुद से कर सकता हूँ। Could, इसका अर्थ है सका या फिर पाया। Could का यूज़ होता है एबिलिटी इन पास्ट टाइम, मतलब आप किसी भी काम को पिछले दिनों में करने के लिए सक्षम या फिर योग्य थे, मतलब आप उस काम को कर सके या फिर उस काम को आप कर पाए। जब भी ऐसे वाक्य आए तब आप Could का यूज़ करेंगे। प्लस यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। वर्ब का मतलब होता है एक्शंस और मोशंस, जैसे उठना, बैठना, खाना, सोना आदि। एग्जाम्पल से समझते हैं। She could not come today, वो आज नहीं आ सकी। कम हो गया वर्ब का first form. Kids could not come to school, बच्चे स्कूल नहीं आ सके। I could not reach there on time, मैं समय पर वहाँ नहीं पहुँच सका। Could का यूज़ यहाँ पे सेकंड कंडीशन में भी होता है, जिसका अर्थ है सकता था। प्लस यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आएगा। जैसे I could play with them, मैं उनके साथ खेल सकता था। प्ले हो गया वर्ब का first form. I could go to eat outside, मैं बाहर खाना खाने जा सकता था। She could do this work, वो ये काम कर सकती थी। यहाँ पे डू हो गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। Could be, इसका अर्थ है हो सकता है या फिर हो सकता था। Could be का यूज़ होता है पॉसिबिलिटीज़, मतलब संभावना कि कोई चीज़ हो सकती थी या फिर हो सकता है। यहाँ पे दोनों ही कंडीशन में आप could be का यूज़ करेंगे। जैसे he could be in the hospital, वो अस्पताल में हो सकता है। He could be at home, वो घर पर हो सकता था। She could be there with them, वो उनके साथ हो सकती है। Could have, इसका अर्थ है कर सकता था। किसी भी काम को आप कर सकते थे। सिचुएशन जान ले, किसी भी काम को आप कर सकते थे लेकिन नहीं कर पाए। वो इस काम को कर सकता था लेकिन नहीं कर पाया। जब भी ऐसे वाक्य आए तब आप could have का यूज़ करेंगे। प्लस यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ होगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। He could have called you yesterday, वो कल आपको फ़ोन कर सकता था। He could have called you yesterday but he didn't, वो कल आपको फ़ोन कर सकता था लेकिन उसने नहीं किया। कॉल्ड हो गया यहाँ पे वर्ब का third form. I could have played with them, मैं उनके साथ खेल सकता था। प्ले का हुआ यहाँ पे प्लेड, जो कि वर्ब का third form. I could have become an engineer, मैं एक इंजीनियर बन सकता था। बिकेम का हुआ यहाँ पे बिकम, जो कि वर्ब का थर्ड फॉर्म।
Could have been, इसका अर्थ है जा सकता था, मतलब किसी भी काम को किया जा सकता था या भेजा जा सकता था या बताया जा सकता था, लेकिन एक्स वाई जेड किसी भी कारण से नहीं हो सका, तब हम could have been का यूज़ करेंगे। प्लस यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ होगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। I could have been sent to hostel, मुझे हॉस्टल भेजा जा सकता था। सेंड का हो गया यहाँ पे सेंट, जो कि वर्ब का थर्ड फॉर्म है। We could have been told about this, हमें इस बारे में बताया जा सकता था। टेल का हो गया यहाँ पे टोल्ड, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ हुआ। We could have been informed, हमें सूचित किया जा सकता था। इन्फॉर्म का हो गया यहाँ पे इन्फॉर्म्ड, वर्ब का थर्ड फॉर्म।